जम्तकार सच टीवी में आपका सब परमिष्ट के लोगों आज जबके सारा विश्व संक्ट में पड़ा हुआ है महामारी मौते ही मौते ही जब हम न्यूई चैनलों के देखते हैं मैं आपसे एक पार ये कहना चाहता हूँ उन लोगों से आप सभी से नहीं आप कब होश में आएंगे इतने हलात बुरे हो चुके हैं आप कब होश में आओगे जब मौत आपकी गली में आ जाएगी तब होश में आओगे इस समय आपका हिर्दय आपका मन बड़ा देन नमाठाली ही हो जाना चाहिए लेकिन अगर इतना सब कुछ देखने के बाद भी आप का हिर्दय नहीं बदला तो कब बदलेगा को यक फिर कहता हूं कि जब गली में मित्या आजेगी सब कि आप नमडीन हलीम होँगे करे अगर की आपके घर की बात में के जह रहां और नहीं आपके घर में आये आपके घर के चार माथ प्रमिशरNow बाड़ा भांद के रखे लेकिन आज आप देखिए मैं आपको कुछ बता रहा हूँ कि आपका आप चेक कीजिए आपका मन कैसा है क्या पहला क्या आपका मन शमा करने वाला है जा नहीं आप चेक कीजिए दूसरा क्या आपका मन दूसरों के लिए शमा मागने वाला है कर नहीं है दूसरों की शमा चाने वाला है कर नहीं है दूसरों की शमा के पर हम चाते हैं कि हमें तो शमा मिल जाए लेकिन दूसरे की शमा ना मिली तीसरा क्या आपका मन दीन नमर हलीम मन है या भी नहीं है चोथा, क्या आपका मन प्रेम से भरा हुआ है, जा नहीं पांचमा, क्या आपका मन दहा करने वाला, पलाई करने वाला मन, किर्पाग वाला मन, तर्स खाने वाला मन है, जा नहीं है और पांचमा, क्या आपका मन धीरज रखने वाला है जर एकदम आग बबूला हो जाने वाला मन है साथमा, क्या आपका मन परमिश्र की दिव होई श्यांती से भड़ा हुआ है जर आपका मन व्याक्वल होता है आपको घबराट होती है, चिंता कुरस्त रहते हैं हाई क्या खाएंगे क्या पिएंगे वो आली चिंता क्लिसिया की चिंता तो असलो करते हैं केर करना करते हैं आठमा क्या आपका मन आनन से बरा हुआ है क्योंकि यहोवा का आनन परमेश का बच्छन कहता है यहोवा का आनन अमारा दिरडगड है ओस नमा क्या आपका मन विश्वास से हेंटे कि फरमीश से मेरे वा दॼ नहीं Aa क्या आपका मन पच्छा ताप करने वाला है क्युक्त क्यों कोई ऐप कोई आप पूसे को गलती होती है तो आपका मनद पश्चता है पर अंदर यह अंदर यह करना चाहिए था fiction यह नहीं करना चाहिए था जन नहीं है आपज़ कीजिए और 11 क्या आपका मन संयम रखने वाला है ं समयं को छिए को कंट्रोल करना संयम करना संसाः के और सहर न क्या हम संय आहरे हैं आप देखें आज हम्लोग देख रहे हैं इतना कुष होने के बाव्जूद भी लोग ना शोड़े ही इसके बावजूद भी कोई भी बहुत से ऐसे लोग हैं कोई दैया ना तो दैया करने वाला मन है ना तरस खाने वाला मन है ना किरपा करने वाला मन है ना प्रेम करने वाला मन है ना दीन है ना हलीम है और ना शमा करने वाला है ना दूसरे की शमा चाने वाला है ना धीरज रखने वाला है ना शांती से बरा हुआ है ना आनन से बरा हुआ है ना पशेदाब करने वाला मन है तो एक शब्द में कहूं तो कैसा मन है कठोर मन है कठोर मन है कैसे भी दुनिया को हलात हो ज जाता हूं आप आप चक कीजिए का मति की अंजील 18 अध्याइड उसका 23 और 24 तेइस वचन से लेका 34 वचन था मति की अंजील 18 अध्याइड 23 वचन से 34 मैं आपको जबानी बताता हूं यह क्या है एक राजा है यह याद रखें वहां पर प्रवेश्व मुसी करते हैं स्वर्ग का राज ऐसा है जनके स्वर्ग का राजे का दस्कान दे रहे हैं जनकी यह स्वर्ग की बात है दर्टी के पर दस्कान दर्टी का है प्रवेश्व कहते हैं एक राजा है और उसके उससे किसी ने कर्जा लिया वा था उधार था तब उसने कहा भी मैं अपने दास्तों को बलाया कि मुझे सबका साब्दों लिखा लेने लगा तो उसको भी पकड़ लेका है वह लिखा हुआ है जो तोड़े का दिस्टांथ है तो 20 तोड़े तालंटों कहते थे उसमिश्को एक तोड़े को और एक तोड़ा जो होता था वो 20 किलो चांदी के लगवग होता था 20 किलो चांदी का एक तोड़ा जो होता था तो कितने थे 10,000 तोड़े उसने उससे करजा लिया हुआ था जानिके 10,000 तोड़े उसको देने थे ऐसा कहूं कि 2 दो लाख क्ली चांदी दो लाख क्ली चांदी उसे कि दी थे तो उसने का ठीक है अजा साप दो यह जा तो वह steroid तो मुझे माफ करतो मैं आपके सारे पैसे देढ गा तो जैसे mb recai तो करना इन गरीव हूं मैं जरूर आपके विंती ने लगा तब स्वामी ने कहा चीक है तेरा सारे सारे पैसे माफ किये 2 लाख किलो चांदी माफ कर दे जो 10 जार तोड़े थे जनिके 2 लाख किलो चंदी अब बड़ा खुश हुआ कि मेरा पैसा माफ हो गया इतना 2 लाख किलो चंदी आज के जमाने में दोलाख किलो चंदी की कितनी एमियत है उस समय की बाद दोलाख किलो चंदी आप सोच सकते हैं तब वो महल से बाहर निकला बड़ा खुश था खुश था रास्ते में उसे एक विक्ति मिला जिससे उसने पैसे लेने थे और उसने पैसे कितने लेने थे सो दिनार एक दिन की मेजदूरी होती थी एक दिनार सो दिनार जानिके सो दिनार तो सिर्फ सो दिनार उसने लेना था उसने उसे कहा मेरे पैसे दे वो कहता मेरे पास पैसे नहीं है और विंती करने लगा मिनत करने लगा, मैं दे दूँगा आपके पैसे दे दूँगा वो जिसके दो लाख किलो चांदी माप वह जब नहीं मना तब उसने खहाँ पुलिस के पास ले गया अधकारियों के पास ले गया और उससे जेल में डलवा दिया जब जेल में डलवा दिया तब क्या हुआ तब जब उस स्वामी को पता चला कि इसने सौर पै लेना से सिर्फ सौधनारी लेना था तो उसको तो इसने जेल में डलवा रिया माफ ने किया तो उस स्वामी ने उसे बलाया उसे ने कहा भी मैंने तो दो लाख किलो चांदी दो लाह किलो चांदी तुझे शमा कर दी तुने सौर दिनारी नहीं माफ किया उसको जब तक तुम मेरे दो लाह किलो चांदी ना देगा भर नी देता तब तक जेल में तो उसे जेल में डाल दिया परमेश्र के लोग के देखो ऐसा हिर्द्य है यह सुअरकी बाता है परिशयर नीँ कहा सुअरकया रज्जय का दिस्टान दिया था लोग अपने लिए तो माफी चाहते हैं मुझे तो माफी मिल जाए दो लाख क्लो के मुझे तो माफी मिल जाए लेकर दूसरी को उतीसी भी माफी ना मिले सौ दिनार की माफी ना मिले, एक किलो चांदी की भी माफी ना मिले, मेरे ले ले ती हो जाए, मैं आपके ख़बाद था, हम लोग जब आसे पचीस, पचीस साल के आसपा पहले जब बस बुस में जाते थे दिरो दर, तो हमारे गाउं में बसें बहुत कम रुपती थी, जो आत मैं जब प्रभु में था, कितने सालों के मैं मुझे नहीं मानूं, या नहीं है, यह कब की बाद बता रहा हूं, लेकिन बीस-पचीस साल के बीच में के बाद, तो मैं जब प्राथन करने लग जाना, प्रभु जी बस रुक जाए, प्रभु जी बस रुक जाए, प्रभु से नाम से और बैखकर बस में और अब जब वो शोटे से आगे चलका बस टे पर गाउं पर फे रुकी तो मैं कहता यहां नहीं रुकनी चाहिए प्रभुजी चोटे अड़ों पर ना रुके किसी भी शोटे अड़े पर ना रुके फड़ा फड़ा बड़े अड़ा मतलब बड दूसरों के लिए ना रुके ऑ बार बार रुक रही है यह क्या करती है बार बार रुक रही है शोटशे डौपे इतने टाइम लगा भी आएसे तो ऐसा अपने लिए तो हो जाए अपने दो लाख चंदी जो है वो इसमें हम लोग क्या देखते हैं इस व्यक्ति के अंदर न ना तर्स खाने वाला मन था, ना किरपा करने वाला मन था, ना प्रेम करने वाला मन था, ना दीन मन था, ना हलीम, नमर मन था, ना ये शमा करने वाला मन था इसके अंदर, ना लोगों के लिए शमा चाने वाला मन था, ना ये धीरज रखने वाला तुस ने का धीरज रख मैं मैं दे दूंगा पैससे नहीं दे आपने तो कब बहुत से लोग मुझसे प्राथां करते हैं कि पास्तर जी हमारे गली में दो लोग ऐसे हो के हमारे गली में तीन लोग हैं हमारे गली के पीशे बाले हैं अगर उनके महले में यह स्थिति हो जाती है तो मेरे से रो रो का प्राथां करते हैं अगर उनके गली में आ जाये तो उनका बुरा हाल हो जाता है रो रो का प्राथां करते हैं कि हाए कहीं हमारी जान में निकल जाए हमारे प्राण में निकल जाए तो आप क्या चाहते हैं कि वो हलात हो और फिर आप दीन हलीम नमर हो आज लोगों को देखकर ही आप नमर हो जाएए परमिश्र के लोगों आप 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 का मन जो है वो देया से भरा हुआ किरपा से भरा हुआ तर्सकाने वाला जैसे मैंने गयारा बातें आपको बताएंगे वह होना चाहिए आप एक मिन आप योना की पुस्तक तीन ध्याए और दास वचन पढ़िएगा जब उन लोगों के मन नीनमे के लोगों के मन बदल गए वो दीन हलीम हो गए वो परमिश्र के रोने लगे और यह सब बातें उन्हें के अंदर आ गई जो मैंने आपको बताई तब परमिश्र ने उन्हें क्या कर दिया माह कर दिया भी नहीं है तो नमर हो गए हैं दीन हो गए हैं मैं इनके वुरुद इनकी हानी नहीं करूंगा उनकी जान निकल नहीं थी लेकिं परमिश्र उन्हें बचा लिया लेकिन दूसरी तरफ जब परमिश्र उसे ने बचा ल वहुत दो भी जो, लगा इनको क्यों माफ कर दिया, जो इनको क्यों माफ कर दिया चाहली दिन तो आप ये नाश हो जाने चाहिए थी, ऴाम अपने तो माफी ले ली थी तो ऐसे बहुत से लोगAh Cab har not in a चाहते हैं, मेरे तो आ उप्मिल जाए my aal mini a जाए my an सब आतैके स्कूति हो जाए दूसरीजिये नहीं है। आपको यह संब करने वाला होता है। वो दया करने वाला होता है, वो मन भलाई करने वाला होता है, वो मन किरपा करने वाला होता है, वो मन तर्स खाने वाला होता है, और जो मन ऐसा होता है, दया करने वाला भलाई करने वाला होता है, वो मन प्रेम करने वाला होता है, और जो प्रेम करने वाला मन होता है, वो शमा क चाने वाला भी होता है और जो शमाज चाने वाला होता है उसका मन शांती से बराव होता है और जिसका मन शांती से बराव होता है और उस मन में आनद होता है और जिस मन में आनद होता है वहां उसका मन धीरजवान होता है जिसके मन में धीरज होता है वहां विश्वाश होता है और जिसके मन में विश्वाश होता है आपको मालूम है विश्वाश करने वालों के लिए मरकस्णावतेस में लिखा है सब कुछ हो सकता है इसलिए आप ऐसा सोचें कब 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 अभी नहीं तो कभी नहीं अब अभी बढ़ा लें अपने को दीन करें अभी अपने को संज्मी करें के बार क्या होता है लुग संजम नीरध पाते और छोटी सी गल्पी से बहुसी अनि कर लेते हैं मैं आपको एक क्वेचल पढ़कर बताता हूं आँ न्यायों की पुस्तक नो ध्याई और उसका पांच वचन न्यायों नो ध्याई पांच वचन और न्यायों आठ ध्याई 39, 30, 32 वचन न्यायों की पुस्तक में से देखिए न्यायों नो ध्याय और पांच वचन तब उसने ओपरा में अपने पिता के घर जाके अपने भाईयों को जो युरूबाल के सत्तर पुत्त थे युरूबाल को किसका नाम है गिदाउन का गिदाउन के सत्तर पुत्त थे एक ही पत्तर पाद घात किया एक ही गिदाउन के सत्तर बेटे थे और सत्तर के सत्तर एक ही पत्तर पाद मार दिये किसने मारा सत्तरों को हाला कि इसमें यह लिखा हुआ है सत्तर पुत्तर थे और एक ही पत्थर पास धात किया प्रंतु युरूबबाल का युताम नाम को लोरा पुत्तर शिपकर बच गया क्यों हुआ ऐसा क्योंकि इसने संयम नहीं रखा किसने नहीं रखा था गिदाओन ने क्या गलती थी एक चोटी सी गलती और सत्तर बेटे मरवा लिए एक चोटी सी गलती संयम नहीं था कौन सी गलती थी नियायों आठ देहे में लिखा है आठ देहे तीस और इकतिस वचन कि उसकी बहुत सी इस्तरियां थी और उसकी जो रखैल शकेम में रहती थी उसके एक पुत्तर उत्पन हुआ एक रखैल थी जो शकेम में रहती थी उसके एक पुत्तर उत्पन हुआ और गदौन उसका नाम अभी मलेक रखा जो रखैल थी अभी मलेक रखा और अभी मलेक नही जब गिदौन मर गया गिदौन के मरती ही जब गिदौन मर गया समझे या गिदौन के सतर पुत्तर थे और जब गिदौन मर गया उस समय क्या हुआ जो रखैल का बेटा था अभी मेलेक उसने क्या किया सतर के सतर बेटों को मार दिया जब गदौन मारा थे एक गलती वहां लिखा बहुत सी इस्तरियां थी बहुत सी इस्तरिया तो थी लेकिन उस संजम नहीं रखा गे और जब ढबल कि नियों की पुस्तक में 16 वहाइ और 21 वच्ण में शिंषोन के बारे में शिंषून ऐसा विक्ति था। चुश्ब लोग होते हैं जो गल्ति करते हैं लेकिन गर्टी करने के बाद सुदर जाते हैं लेकलर शम्हुन एक व्यक्ति था जिसने गल्पी की गल्पी के गल्पी की गल्पी की के नहीं सुद रहां तो क्या हुआ उसको पकड़ लिए गया उसको बेडियों में जकट ही और वह जैल में इंद चैल जिंपको निए संजब रखने वाला मन नहीं तो परमिश्र के लोगों मैं आपको बस यह कहना चाहता हूं आप चेक करें आपका मन कैसा है अपका बदल बदलेंगे हलीम बने दीन बने नमर बने आपके मन में क्या है आपका मन उस्विक्ती जैसा तो नहीं है जिसकी बात मैं कर रहा है तो परमिश्र अपकी हिर्दय को बदल लेंगे मैं आपके लिए पराइटान करता हूँ मेरे परमिश्र पिता हा आपका वचान यह जिकल 36, 26 वचन में लिखा है कि मैं तुम्हें नया मन दूँगा और पत्थर का हिर्दया बाहर नकालूँगा पत्थर हिर्दया बाहर नकालूँगा और मार हिर्दया दूँगा और तुमें मैं नई आत्मा उत्पन कर्वा मेरे परमिश्र जी जितने लोग भी हमारे साथ है इन लोगों में अपनी पहतरात्म को नब दिये पहतरात्मस इनके हिर्दय को बदल देजिए नमर, दीन, हलीम, पशातपी, मन बना देजी इनके जीवन में बदलाट लेके हैं मेरे परमिशर जी, दया करें क्योंकि आप तूटे हुए मन को पसंद करते हैं आप दीन और हलीम लोगों को पसंद करते हैं मेरे परमिशर पिता, अपना हाद बढ़ाएं और इने बलस करें, आशिशित करें, आशिशित करें इनके हिर्दया बदल जाए, आपको पसंद आने मले मन बन जाए मदद करो, सर्ग्या पिता, पर विश्य मुश्य के नाम से प्रातर मन तहनुत आमें, आमें